जय हिंद दोस्तों CISF head constable ministerial भर्ती 2019 रिटन एग्जाम डेट आपका रिलीज कर दिया गया है। जो भी candidate CISF head constable ministerial 2019 भर्ती का पीईटी पीएसटी क्वालिफाई करके बैठे हैं, वैसे कैंडिडेट का जो है रिटन एग्जाम का डेट आ चुका है और इसको लेकर ऑफिशियली जो नोटिस है सीआईएसएफ के तरफ से रिलीज किया गया है। इसके अलावा दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे head constable ministerial 2022 के भर्ती का रिटन एग्जाम आपका कब तक होगा, इसके अलावा फायरमैन का एग्जाम आपका कब तक होगा, इसके अलावा ट्रेड्समैन का एग्जाम जो है कब से शुरू होगा, क्योंकि यहाँ पे सीआईएसएफ के अंतर्गत अभी जो है चार ऐसे वैकेंसी है जिसका फिजिकल कंप्लीट हो चुका है और रिटन एग्जाम होना बाकी है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए 2019 में जो सीआईएसएफ का भर्ती आया था जिसका फिजिकल ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है और ये एग्जाम जो है काफ़ी दिन से जो है इसका पहले डेट भी आया था, लेकिन उस डेट को जो है पोस्टपोन कर दिया गया था। तो यहाँ पे देखिए जो नई नोटिस है आपका 10 मई 2023 को रिलीज किया गया है सीआईएसएफ के तरफ से और इस नोटिस के अंतर्गत देखेंगे यहाँ पे एग्जाम डेट जो है head constable ministerial 2019 का, यहाँ पे सब्जेक्ट में आप सभी देख सकते हैं recruitment head constable ministerial 2019 in CISF conduct of written examination और उसके रिगार्डिंग जो है ये नोटिस आपका आया है। तो इसमें जो रिटन एग्जाम है उसके बारे में सबसे पहले आप सभी देखेंगे नंबर ऑफ कैंडिडेट क्वालिफाइड, यानी कि टोटल कितने जो है कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं। तो यहाँ पे अलग अलग जो है जोन का नाम दिया गया है, जैसे कि आठ जोन टोटल है और इसमें जो है तीन लाख तीन हज़ार जो है यहाँ पे टोटल कैंडिडेट जो है यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं तीन लाख तीन हज़ार जो है टोटल कैंडिडेट आपका फिजिकल क्वालिफाई किए हैं। एनसीआर जो न्यू दिल्ली के अंतर्गत आपका संतावन हज़ार सात सौ चौबीस कैंडिडेट जो है फिजिकल क्वालिफाई किए हैं और इतने कैंडिडेट का रिटन एग्जाम होने वाला है इस जोन के अंतर्गत। इसी अलावा इसी तरह देखेंगे मुंबई के अंतर्गत जो है बारह हज़ार चार सौ अड़तीस है। तो यहाँ पे सभी का नाम दिया गया है और उसके अंतर्गत कितने कैंडिडेट जो है क्वालिफाई किए हैं सभी का लिस्ट यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे बात करते हैं एग्जाम कब से होगा। तो देखिए दोस्तों ये जितने भी जोन आप देख रहे हैं सिक्स, इसका जो एग्जाम है आपका 10, ग्यारह और 12 जून को होने वाला है। इन तीनों डेट में से किसी भी एक डेट को जो है आपका एग्जाम देखने को मिल जाएगा। जैसे कि एनसीआर जोन न्यू दिल्ली के अंतर्गत संतावन हज़ार सात सौ चौबीस कैंडिडेट है, तो इतने कैंडिडेट का एग्जाम जो है तीन दिन में कंडक्ट होने वाला है। यानी कि कुछ कैंडिडेट को दस को मिलेगा, कुछ कैंडिडेट का ग्यारह को और कुछ कैंडिडेट का जो है बारह को एग्जाम रहेगा। तो यहाँ पे एग्जाम जो है दस जून से आपका शुरू होने वाला है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ये जो न्यू दिल्ली के अंतर्गत एन जेड वन और यहाँ पे सेकेंड जो आपका रांची का दिया गया है, इसका जो एग्जाम है तेरह, चौदह और पंद्रह जून को होने वाला है। तो यहाँ पे जो है आपका एग्जाम डेट जो है आ चुका है, दस जून से आपका एग्जाम शुरू होने वाला है और ये जो एग्जाम जो है आपका पंद्रह जून तक चलेगा।
तो देखिए दोस्तों, जब आपका एडमिट कार्ड इसका रिलीज किया जाएगा रिटन एग्जाम का, तो उस एडमिट कार्ड पर जो है आपका एग्जाम कब है और कौन से डेट को है और कहाँ पे आपका एग्जाम होने वाला है वो डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसका एडमिट कार्ड जो है जून मंथ में आपको देखने को मिल जाएगा, या हो सकता है कि इस मंथ के लास्ट वीक तक जो है इसका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाए। तो ये हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2019 में जो भर्ती आया था उसका ये एग्जाम डेट है। अब यहाँ पे बात करते हैं 2022 के भर्ती के बारे में, लेकिन सबसे पहले आप सभी को बता दें, यहाँ पे अगर आप सभी CISF constable tradesman के फिजिकल क्वालिफाई कर लिए हैं और इसके रिटन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। यह एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें आपको 20 प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएंगे और जितने भी प्रैक्टिस सेट है सभी का सॉल्यूशन एंड आंसर इस बुक में आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं और रिटन एग्जाम की तैयारी को और ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी ले सकते हैं। अब दोस्तों, जब आपका ये एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2019 भर्ती का, उसके बाद आपका एग्जाम होगा फायरमैन का, यानी कि ये एग्जाम के बाद आपका फायरमैन का एग्जाम होने वाला है, क्योंकि फायरमैन का भर्ती 2022 में आया था और अभी तक जो है इसका फिजिकल इसका भी कंप्लीट हो चुका है, रिटन एग्जाम होना बाकी है। तो इस एग्जाम के बाद आपका फायरमैन का एग्जाम होगा और फायरमैन के एग्जाम के बाद हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 में जो आपका भर्ती आया था, जिसका फिजिकल 2023 तक आपका चला था, 2023 में 16 या 17 फरवरी तक शायद इसका फिजिकल चला था, आप सभी को पता होगा। तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 का भी अभी आपका जो है एग्जाम फायरमैन के एग्जाम के बाद जो है कंडक्ट कराया जाएगा। और सबसे लास्ट में जो आपका एग्जाम है ट्रेड्समैन का होने वाला है, क्योंकि ट्रेड्समैन का भर्ती जो है ज़्यादा दिन नहीं हुआ इसके आए हुए, इसके पहले ये सभी भर्ती आया है। तो सबसे पहले तो आपका हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2019 का एग्जाम होने वाला है अभी, उसके बाद आपका फायरमैन का होगा और फायरमैन के बाद आपका हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 भर्ती का एग्जाम होगा और उसके बाद आपका ट्रेड्समैन का एग्जाम होगा। तो इन सभी का एग्जाम डेट भी बहुत जल्द आपका आने वाला है, जैसे ही एग्जाम डेट आएगा आप सभी को बताएंगे। और अभी जो है 2019 भर्ती का एग्जाम डेट आया है, तो अगर आप सभी फिजिकल क्वालिफाई है तो तैयारी में जो है लग जाइए, आप सभी तैयारी करते रहिए, आपका एग्जाम डेट जो है यहाँ पे रिलीज कर दिया गया है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।